नमस्ते मेरे प्यारे दोस्तों, ABHICLASSES2.0 में आप सभी का स्वागत है। मैं आज लेकर आया हूँ टेंस से संबंधित एक महत्वपूर्ण वीडियो जो आपके सभी टेंसों के लिए महत्वपूर्ण साबित होगी। तो देर ना करते हुए शुरू करते हैं। यहाँ पे देखो टेंस लिखा हुआ है, मैं टेंस की डेफिनेशन पहले लिखी हुई है, तो ज़्यादातर आपको कहीं टेंस की डेफिनेशन देखने को नहीं मिलेगी। टेंस कहते कैसे हैं? टेंस की definition, a form of a verb used to indicate the time and sometimes the continuation or completeness of an action in relation to the time of speaking is known as tenses. अब देखो टेंस के टाइप कितने प्रकार के हैं, तो there are three types of tense. पहला प्रेजेंट टेंस, दूसरा है पास्ट टेंस, तीसरा है फ्यूचर टेंस। और प्रत्येक टेंस आपको बता देता हूँ, प्रत्येक टेंस अपने आप में चार पार्ट में डिवाइड है, यानी चार प्रकार के होते हैं। देखो नीचे लिखा भी है, every tense is type of four, यानी इनके जो प्रत्येक टेंस है उनके चार प्रकार हैं। पहले उनको रखा गया है, पहला प्रकार इंडेफिनिट होता है, दूसरा कंटिन्यूअस होता है, तीसरा परफेक्ट होता है और फोर नंबर का होता है परफेक्ट कंटिन्यूअस। अब एक एक करके मैं आपको इनके बारे में बताता चल रहा हूँ। तो देखते हैं, पहले देखते हैं हम प्रेजेंट टेंस के बारे में। किसके बारे में पहले देखते हैं? प्रेजेंट टेंस के बारे में। तो पहले प्रेजेंट टेंस के बारे में देख लेते हैं। प्रेजेंट टेंस को कितने कैसे पढ़ा जाएगा, किस तरीके से बोला जाता है, तो वो भी देखना जरूरी है। मैंने आपको ये बताया, जैसे मैं प्रेजेंट टेंस कहूँगा तो प्रेजेंट टेंस भी अपने आप में चार टाइप में डिवाइड है। नंबर फर्स्ट है प्रेजेंट इंडेफिनिट बोलेंगे। प्रेजेंट टेंस है तो प्रेजेंट लगा देंगे उन्हीं चारों के साथ में, पास्ट होगा तो पास्ट लगा देंगे और फ्यूचर होगा तो फ्यूचर लगा देंगे। तो देखो पहले आए प्रेजेंट टेंस यानी प्रेजेंट इंडेफिनिट, दूसरा है प्रेजेंट कंटिन्यूस और तीसरा है प्रेजेंट परफेक्ट और चौथा है present perfect continuous. Past tense में इसी तरीके से past tense, past indefinite, past continuous, past perfect और पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस। फिर है फ्यूचर टेंस में इसी तरीके से बोलेंगे future indefinite, future continuous, future perfect और फ्यूचर परफेक्ट। ये नीचे इधर कंटिन्यूस आ गया है तो फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूस, यानी बारह टेंसों के बारे में पता चल गया होगा किस तरीके से आपको पढ़ना है, किस तरीके से नहीं पढ़ना है। आपको बस ये ध्यान रखना है कि टेंस कितने प्रकार के होते हैं। टेंस थ्री टाइप के होते हैं और प्रत्येक टेंस अपने आप में चार प्रकार का होता है। नंबर फर्स्ट होता है इंडेफिनिट, दूसरा होता है कंटिन्यूस, तीसरा होता है परफेक्ट और चौथा होता है परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस। लेकिन प्रेजेंट में होते तो उनके सामने प्रेजेंट लगा देते हैं, पास्ट होंगे तो पास्ट लगा देंगे और फ्यूचर होंगे तो फ्यूचर लगा देंगे। देखो और इसके अलावा आपको एक चीज़ देखने को मिल जाएगी, जिस जगह पर इंडेफिनिट है उनसे पहले कभी-कभी क्या होता है कि सिंपल इस तरीके से आ जाएगा, सिंपल लिखा हुआ, तो आप ये ना समझें कि सर ने बताया नहीं, S I M.
P L E simple. तो सिंपल भी बोल देते हैं प्रेजेंट इंडेफिनिट को। तो सिंपल सिंपल टेंस यानी प्रेजेंट प्रेजेंट सिंपल या सिंपल प्रेजेंट इस तरीके से बोला जाएगा। ऐसे ही पास्ट में बोलते हैं सिंपल पास्ट, सिंपल फ्यूचर, इस तरीके से। और सिंपल प्रेजेंट सिंपल प्रेजेंट का मतलब है इंडेफिनिट वाले। सिर्फ़ इंडेफिनिट वाले के साथ ही आपको प्रेजेंट सिंपल लगाना है और किसी भी टेंस में आपको यूज़ नहीं करना है। आप ये मत समझना कि ये सिंपल क्यों बोला है, क्योंकि इसका दूसरा नाम रखा गया है प्रेजेंट इंडेफिनिट को, यानी प्रेजेंट या present indefinite, past indefinite, future indefinite. तो इनके सामने प्रेजेंट लगा देना आपको, simple present, simple past, simple future, इस तरीके से पढ़ना है। अब आगे देखते हैं कि टेंस इनके बारे में, इनका स्ट्रक्चर कैसा होता है। तो मैं आपको टेंस के बारे में बता देता हूँ। देखो टेंस आपको ये ये पता होना चाहिए कि टेंस के बारे में, कि टेंस जो भी मैंने आपको अभी कराया है उन्हीं टेंस के अकॉर्डिंग मैं आपको करा रहा हूँ। सबसे पहले हम देखते हैं कि जो टेंस दे रखा है आपके सामने, इसमें तीन फॉर्मेट होते हैं और तीनों फॉर्मेट के बारे में आपको पता होना चाहिए। इस टेंस की टेबल को ही अकेली को तीन नामों से जाना जाता है। कितने नामों से जानता है? It is known by three names. First name है टेंस कहते हैं, टेंस टेबल कहते हैं, दूसरा कहते हैं डायरेक्ट की टेबल और तीसरा बोलते हैं एक्टिव की टेबल, जो हम एक्टिव पैसिव वॉइस करते हैं ना और डायरेक्ट इनडायरेक्ट करते हैं। तो यानी पहली टेंस की खुद टेबल होती है ये, और डायरेक्ट की टेबल भी होती है और एक्टिव की टेबल भी यही होती है। तीनों की अकेली एक ही टेबल है, ऐसा नहीं आपको तीनों के लिए अलग अलग से लर्न करना पड़ेगा। इन तीनों का मतलब एक ही टेबल से आप अगर लर्न कर पाते हो तो ये समझ लो आप टेंस की टेबल भी लर्न हो गई, डायरेक्ट की टेबल भी लर्न हो गई और एक्टिव की टेबल लर्न हो गई। तो एक एक करके मैं आपको इसके बारे में Explain करके बताता हूँ। पहला देखो, आप सीधे सीधे लर्न करना है कि जैसे हम present indefinite, present continuous, present perfect, present perfect continuous, या आप इस तरीके से करना चाहें, पहले इंडेफिनिट के तीनों कर लो, present indefinite, past indefinite, future indefinite. जिनको जिस तरीके से लर्न करना हो वो उस तरीके से आप लर्न कर सकते हो। तो देखो प्रेजेंट इंडेफिनिट की क्या पहचान है कि प्रेजेंट इंडेफिनिट ही, देखो प्रेजेंट इंडेफिनिट की पहचान है अगर वाक्य के अंत में ता है, ती है, ता हूँ, ते हैं आदि इस तरीके से कुछ वर्ड आते हैं वाक्य के अंत में, तो हमें उनसे पता चल जाना चाहिए कि वो प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में बातें हो रही हैं। तो इसके लिए हम हेल्पिंग वर्ब लगाते हैं do does.
क्या लगाएँगे? Do does. इसमें क्या है, मेन वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म आएगी, लेकिन मेन वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म आएगी, लेकिन अगर वाक्य एफर्मेटिव होता है, कैसा हो, अगर वाक्य एफर्मेटिव सेंटेंस हो तो उसमें do does का प्रयोग नहीं करते हैं, बल्कि मेन वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म में एस या ई एस का प्रयोग करते हैं। लेकिन इसके अलावा अगर एफर्मेटिव सेंटेंस के अलावा अगर सेंटेंस आते हैं, जैसे इंटरोगेटिव है, नेगेटिव है, तो उनके साथ हमें do does का ही प्रयोग करना पड़ेगा और do does के बाद फिर हमें मेन वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म यूज़ करनी पड़ेगी। हम यहाँ do does का प्रयोग इसलिए नहीं करेंगे क्योंकि एफर्मेटिव सेंटेंस में, क्योंकि इसमें do does नहीं आएगा और उसकी जगह हम मेन वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म लगाएँगे। क्या लगाएँगे? मेन वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म। और मेन वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म में एस या ई एस लगाएँगे कब? जब वाक्य कैसा हो, सिंगुलर हो। उसमें वाक्य का मतलब अगर उसका सब्जेक्ट अगर सिंगुलर है तो उसमें हम एस या ई एस लगाएँगे। लेकिन एस और ई एस लगाते हम किसके साथ हैं? अगर ये हमें ई एस लगाना हो तो जिन वर्णों के पीछे में ओ आए, सी एच आए, एक्स आए, एस आ जाए, तो ज़्यादातर इन वर्णों के पीछे ही ई एस का प्रयोग करते हैं हम। किसका प्रयोग करेंगे? ई एस का। बाकी के साथ नॉर्मली हम एस का प्रयोग करते हैं, लेकिन ये एस और ई एस एक वचन सब्जेक्ट के साथ ही लगाएँगे जो इसके साथ मेन वर्ब आएँगी। अब देख लेते हैं पास्ट इंडेफिनिट में। पास्ट इंडेफिनिट की क्या पहचान है? वाक्य के अंत में ता था, ती थी, ते थे, या था, ई थी, ये थे, इस तरीके के शब्द आएँगे और इनसे हमको पता चल जाना चाहिए कि ये वाक्य पास्ट इंडेफिनिट में है। और इसके लिए हम हेल्पिंग वर्ब यूज करेंगे डिड. लेकिन इसी तरीके से जो हमें प्रेजेंट इंडेफिनिट पता है उसी तरीके से पास्ट इंडेफिनिट में भी सेम टू सेम उसी तरीके से करना है कि अगर वाक्य एफर्मेटिव सेंटेंस में है तो मेन वर्ब की सेकंड फॉर्म में कैसी आई? मेन वर्ब की सेकंड फॉर्म आती है। कैसी आएगी? मेन वर्ब की सेकंड फॉर्म आ रही। अगर डिड आ रहा है उसमें तो डिड के साथ हम मेन वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म लाएँगे। क्या लगाएँगे हम? मेन वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म। लिखा हुआ है डिड के साथ फ़र्स्ट फॉर्म आती है किसकी? मेन वर्ब की। यहाँ मैं लिख देता हूँ main verb, M V, M V का मतलब मेन वर्ब। तो मेन वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म आएगी। क्या आएगी? मेन वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म। ओके।
लेकिन अगर एफर्मेटिव के अलावा अगर सेंटेंस है तो उसमें डिड का प्रयोग करेंगे और डिड के साथ मेन वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म लगाएँगे। अगर वाक्य एफर्मेटिव है तो उसमें हम मेन वर्ब की सेकंड फॉर्म यूज़ करेंगे। क्या करेंगे? मेन वर्ब की सेकंड फॉर्म। नेक्स्ट देखते हैं फ्यूचर इंडेफिनिट। फ्यूचर इंडेफिनिट की पहचान क्या है? अगर वाक्य के अंत में गागी के शब्द आते हैं तो हमें समझ जाना चाहिए कि वो टेंस इंडेफिनिट है। कैसा है? फ्यूचर इंडेफिनिट है। और इसके लिए हम हेल्पिंग वर्ब लगाएँगे विल और सेल। मेन वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म आएगी। अब इसमें उस दोनों प्रेजेंट इंडेफिनिट और पास्ट इंडेफिनिट की तरह नहीं है। इसमें तो आपको विल और सेल लगाना ही है, चाहे वो वाक्य एफर्मेटिव हो, चाहे नेगेटिव हो, चाहे इंटेरोगेटिव हो, कैसा भी वाक्य हो, उसमें सभी में हम विल और सेल का प्रयोग करेंगे। लेकिन आपको विल और सेल किस किस के साथ यूज़ करना है ये भी आप देख लीजिए। ही सी के साथ हम विल का प्रयोग करेंगे, आई वी यू दे इनके साथ सेल का प्रयोग करेंगे। और इसके साथ अलावा ये भी ध्यान रखो, एक वचन अगर सिंगुलर सब्जेक्ट है तो सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ हम विल का प्रयोग करेंगे और प्लूरल सब्जेक्ट के साथ हम सेल का प्रयोग करेंगे। ओके, I hope आपको यहाँ तक समझ में आ गया होगा। आगे चलते हैं। अब इंडे ये पूरा इंडेफिनिट का तो हो गया, अब कंटिन्यूस का देख लेते हैं। तो कंटिन्यूस में क्या है? कंटिन्यूस में क्या है, इसकी पहचान है, आइडेंटिफाई का मतलब पहचान है। वाक्य के अंत में रहा है, रही है, रहे हैं, रहा हूँ, इस तरीके के कुछ शब्द आएँगे। जैसे मैं बोल रहा हूँ, मैं पढ़ रहा हूँ, सुन रहा हूँ, गा रहा हूँ, कुछ ऐसे शब्द आएँगे। तो उनके अकॉर्डिंग हमें पहचान लेना चाहिए कि वो वाक्य यानी कंटिन्यूस का है, कौन से कंटिन्यूस, प्रेजेंट कंटिन्यूस का है। प्रेजेंट में आपको ऐसे याद रखो, प्रेजेंट में वो हर चीज़ है जिसमें है शब्द आए, है, हूँ, हाँ। और पास्ट में वो है था, थी, थे, कुछ ऐसे शब्द आएँगे। और फ्यूचर में गागी गे ऐसे कुछ शब्द आएँगे तो वो फ्यूचर का होता है। तो अब देखो प्रेजेंट प्रेजेंट कंटिन्यूस में हेल्पिंग वर्ब क्या लगाएँगे, इज़ आर एम. अब इसके साथ क्या है, आई के साथ एम आएगा और ही सी it and किसी का नाम है तो उसके साथ इज़ लगाएँगे। अगर you we दे इनके साथ आर का प्रयोग करेंगे। किसका प्रयोग करेंगे, आर का। और इसमें मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लगाएँगे। क्या लगाएँगे, मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी। आईएनजी का मतलब वो काम चल रहा है ला, तो आईएनजी हम इसलिए यूज करते हैं। देखो पास्ट कंटिन्यूस में इसमें वाक्य के अंत में रहा था, रही थी, रहे थे, कुछ ऐसे शब्द आएँगे तो उसके लिए हम हेल्पिंग वर्ब यूज करेंगे वाज वर। मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी भी लगाएँगे और आई, ही, सी एंड नेव के साथ वाज का प्रयोग करेंगे। क्या के साथ, He she and name and I इनके साथ वाज का प्रयोग करेंगे। You we दे के साथ वर का प्रयोग करेंगे। और इसके अलावा ये भी ध्यान रखो, अगर अगर सब्जेक्ट हमारा सिंगुलर है तो हम सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ वाज का प्रयोग करेंगे और प्लूरल सब्जेक्ट के साथ वर का प्रयोग करेंगे। ओके, आगे चलते हैं फ्यूचर कंटिन्यूस। फ्यूचर कंटिन्यूस में क्या पहचान है? अगर वाक्य के अंत में रहा होगा, रही होगी, रहे होंगे, रहा होगा, कुछ इस तरीके से वर्ड आएँगे, उन वर्डों के अकॉर्डिंग हमको समझ जाना चाहिए कि ये वाक्य फ्यूचर कंटिन्यूस टेंस का है। तो इसके लिए हम हेल्पिंग वर्ब यूज करेंगे विल बी और शैल बी, और मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लगाएँगे। आप कह रहे हैं सर ये खाली क्यों है? क्योंकि इसमें देखो, इसमें फ्यूचर में सभी एक जैसा ही है। अभी मैंने आपको इससे पहले फ्यूचर इंडेफिनिट का बताया कि आई और वी के साथ सेल का प्रयोग करेंगे, सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ हम विल का प्रयोग करेंगे, प्लूरल सब्जेक्ट के साथ सेल का प्रयोग करेंगे। ओके, अगर जो है वो मैं आपको लिख देता हूँ शॉर्ट में कि सिंगुलर सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ हम विल का प्रयोग करेंगे, किसका? विल. और प्लूरल सब्जेक्ट के साथ, प्लूरल सब्जेक्ट के साथ सेल का प्रयोग करेंगे, किसका? सेल का। ओके, आई और वी के साथ ध्यान रखना सेल का प्रयोग करना है, किसका? आई और वी के साथ सेल का। आगे चलते हैं हम परफेक्ट टेंस की तरफ चलते हैं। ये तीनों आप I hope का आपको समझ में आ गए होंगे तीनों। परफेक्ट देख लेते हैं परफेक्ट में क्या है। तो प्रेजेंट परफेक्ट में पहचान है, या है, ई है, ये है, चुका है, चुकी है, चुके हैं, चुका हूँ, कुछ इस तरीके के लास्ट में वर्ड आएँगे, जो शब्द आएँगे, तो इनसे हमको पहचान लेना चाहिए कि ये जो टेंस है वो टेंस परफेक्ट में है। किसमें? परफेक्ट है। इसके अलावा हमको ये भी और ध्यान रखना चाहिए कि उसमें जो वर्क है वो पूरी तरीके से ख़त्म हो जाना चाहिए। कैसा हो जाना चाहिए? ख़त्म, यानी पूरी तरीके से कंप्लीट हो जाना चाहिए। यहाँ पे लिखा हुआ है कंप्लीट वर्क, क्या हो जाना चाहिए उसमें? Complete work. जैसे मैंने कहा कि मैंने खाना खा लिया है या मैं खाना खा चुका हूँ, तो इस तरीके से राम सो चुका है, मेरा दोस्त घर जा चुका है, तो इस तरीके से जो मतलब वो काम पूरी तरीके से ख़त्म हो जाए, तो उसके लिए हम पहचान लेना चाहिए। अगर प्रेजेंट की बात, अभी की बात चल रही है हाल फिलहाल की, तो समझ जाना चाहिए कि वो प्रेजेंट परफेक्ट में है। इसके लिए हम हेल्पिंग वर्ब, एच बी का मतलब हेल्पिंग वर्ब, इसके लिए हम हैज और हैव का प्रयोग करते हैं। किसका प्रयोग करेंगे हम? हैज और हैव का प्रयोग करेंगे।
ओके, तो हैज और हैव, और इसमें मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है। क्या आती है? मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म। अब पास्ट परफेक्ट देख लेते हैं। पास्ट परफेक्ट, पास्ट परफेक्ट में क्या है? चुका था, वाक्य के अंत में चुका था, चुकी थी, चुके थे। और इसमें भी आपको क्या ध्यान रखना है, इसमें भी वर्क पूरी तरीके से पास्ट में ही खत्म हो गया होगा, एंड वर्क कंप्लीट, यानी पूरा वर्क कंप्लीट हो गया होगा पास्ट में ही। तो हेल्पिंग वर्ब हैड का प्रयोग करेंगे, मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाएँगे। इसमें क्या लगाएँगे? मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म। क्या लगाना है हमें? मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म। ओके, आगे देख लेते हैं फ्यूचर परफेक्ट में क्या होगा। इसमें वाक्य के अंत में चुका होगा, चुकी होगी, चुके होंगे, चुका होऊँगा, इस तरीके से कुछ शब्द आएँगे और उन शब्दों में और उनसे हमें ये पता पता पड़ जाना चाहिए या पता लग जाना चाहिए कि अगर वाक्य के अंत में चुका होगा, चुकी होगी, चुके होंगे या चुका होऊँगा, कुछ इस तरीके से शब्द आते हैं तो हमें पता हो जाना चाहिए कि वो टेंस फ्यूचर परफेक्ट का है। और जिसमें हेल्पिंग वर्ब विल है वो शैल हैव लगानी है और इसमें मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी। क्या आएगी? मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी। देखो मैं थोड़ा, मैंने आपको ये कंटिन्यूस वाला थोड़ा नहीं बता पाया हूँ, दोबारा से एक बार और देख लीजिए। फ्यूचर कंटिन्यूस में क्या है कि आइडेंटिफाई मैंने आपको बताया था कि रहा होगा, रही होगी, रहे होंगे, रहा होऊँगा, कुछ इस तरीके से शब्द आएँगे। और इसमें हेल्पिंग वर्ब will be और शैल बी आएगी। क्या आएगी? Will be और शैल बी। तो यहाँ पे मैं will be लिखना भूल गया था, तो यहाँ पे बी और यहाँ पे शैल बी। वैसे देखो यहाँ पे सब लिखा हुआ है, will be और शैल बी, है ना। तो मैंने बस ये आपको बताया कि ये सिंगुलर होता है तो इसके साथ will be लगाना है, और प्लूरल होगा तो शैल बी लगाना है। ओके, I hope you आपको समझ में आ गया होगा यहाँ तक। अब चलते हैं हम प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस। और प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस में क्या है, पहचान है इसकी, राह है, रही है, रहे हैं, रहा हूँ। और इसमें आपको जो टाइम दिया होगा, क्या होगा, टाइम दिया। जैसे मैं कहूँ मैं दो बजे से पढ़ा रहा हूँ, मैं तीन बजे से सो रहा हूँ, वह दो बजे से खाना खा रहा है, तो इस तरीके से कुछ शब्द आते हैं।
तो उससे हमें पहचान चल जानी चाहिए कि ये टेंस है वो प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस का है। तो इसमें हेल्पिंग वर्ब हम हैज़ बीन have been लगाएँगे और मेन वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म में आईएनजी लगाएँगे। ओके, डेफिनेट टाइम के लिए हम सिंस लगाएँगे और इनडेफिनेट टाइम के लिए फॉर लगाएँगे। डेफिनेट टाइम का मतलब जो टाइम फिक्स हो, जैसे समय दिखा रहा हो, जैसे मैं सोमवार से पढ़ रहा हूँ, राम दो बजे से पढ़ रहा है, तो ये फिक्स टाइम है। अगर उसने कहा कि मैं दो घंटे से पढ़ रहा हूँ, तो दो घंटे कोई फिक्स नहीं है, कौन से दो घंटे से पढ़ रहा है, कितने बजे से पढ़ रहा है, तो जिसमें हमें टाइम फिक्स हो तो वो हमारा डेफिनेट टाइम हो, जिसमें डेफिनेट नहीं हो, वो कई सालों से इस, इस घर में रह रहा है, तो कई सालों से क्या मालूम कौन से सालों से रह रहा है, तो इस तरीके से पता नहीं हो जिस टाइम का, तो उसके लिए उसको बोलते हैं हम इनडेफिनेट टाइम। तो उसके लिए हमें फॉर लगाना है। ओके, डेफिनेट टाइम के लिए सिंस लगाएँगे और इनडेफिनेट टाइम के लिए फॉर लगाएँगे। अब देखो पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस में इसकी पहचान क्या है कि राहत वाक्य के अंत में रहा था, रही थी, रहे थे आदि कुछ इस तरीके के शब्द आएँगे। इसमें भी टाइम गिवन होगा। क्या होगा? टाइम गिवन होगा, जिसमें हेल्पिंग वर्ब हैड बीन का प्रयोग करेंगे, मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लगाएँगे, वही डेफिनेट टाइम के लिए सिंस लगाएँगे और इनडेफिनेट टाइम के लिए फॉर यूज करेंगे। नेक्स्ट देखते हैं future perfect continuous. Future perfect continuous में वाक्य के अंत में रहा होगा, रही होगी, रहे होंगे, रहा होगा आदि इस तरीके के कुछ शब्द आएँगे और इनसे पता हो जाना चाहिए कि ये टेंस कैसा है फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूस का, जिसमें helping verb will have been, shall have been का प्रयोग करेंगे, मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लगाएँगे और डेफिनेट टाइम के लिए फ्रॉम लगाएँगे और इनडेफिनेट टाइम के लिए फॉर लगाएँगे। ये तो आपको पता होगा, विल और सेल मैंने बता दिया है। विल और सेल अगर सिंगुलर सब्जेक्ट है तो उसके साथ विल लगाएँगे और प्लूरल सब्जेक्ट है तो उसके साथ सेल लगाएँगे। ओके, ये आपको सब समझ में आ गया। एक बार और मैं जल्दी जल्दी आपको रिवीजन करा देता हूँ दो मिनट में। प्रेजेंट इंडेफिनिट, प्रेजेंट वाक्य के अंत में ता है, ती है, ते हैं आदि इस तरीके के शब्द आएँगे। हेल्पिंग वर्ब do does लगाएँगे, मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में एस या ई एस लगाएँगे अगर वाक्य साधारण वाक्य हो तो। अगर साधारण वाक्य नहीं है तो इसके अलावा हम do does का प्रयोग करेंगे और उसके साथ मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी। पास्ट इंडेफिनिट में वाक्य के अंत में ता था, ती थी, ते थे, या था, ई थी, ये थे, कुछ तर, इस तरीके के शब्द आएँगे और जिसमें हम हेल्पिंग वर्ब डिड का प्रयोग करेंगे और मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज करेंगे डिड के साथ। लेकिन अगर वाक्य एफर्मेटिव सेंटेंस में हो तो मेन वर्ब की सेकंड फॉर्म आएगी। ओके, फ्यूचर इंडेफिनिट में वाक्य के अंत में गागी के शब्द आएँगे और हेल्पिंग वर्ब आएगी उसमें विल और सेल। मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगाएँगे जिसमें ही, सी और इट के साथ विल का प्रयोग करेंगे, लेकिन आई, you, we, दे के साथ सेल का प्रयोग करेंगे। लेकिन ये भी ध्यान रखना सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ विल का प्रयोग करेंगे और प्लूरल सब्जेक्ट के साथ सेल का प्रयोग। सिंगुलर का मतलब है जिसमें एक जन की बात, किसी एक वस्तु या किसी एक जन की या एक व्यक्ति की बात हो रही है तो उसको बोलते हैं सिंगुलर।
प्लूरल उसको कहते हैं जो एक से ज़्यादा हो, दो, तीन, चार, पाँच, दस, एक से ज़्यादा हो वो होते हैं प्लूरल। प्रेजेंट कंटिन्यूस में वाक्य के अंत में रहा है, रही है, रहे हैं, रहा हूँ, कुछ इस तरीके के शब्द आएँगे और हेल्पिंग वर्ब लगाएँगे हम इज आर एम और आई के साथ एम आएगा, he she it and name के साथ इज आएगा, you we दे के साथ आर आएगा और मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में I N G लगाएँगे। इसके अलावा ये भी ध्यान रखना सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ इज का प्रयोग करते हैं और प्लूरल सब्जेक्ट के साथ आर का प्रयोग करते हैं। पास्ट कंटिन्यूस में क्या करेंगे, इसे वाक्य के अंत में रहा था, रही थी, रहे थे, हेल्पिंग वर्ब होगी वाज वर और मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में I N G लगाएँगे। I, he, she and name इनके साथ हम वाज का प्रयोग करेंगे, you we दे के साथ वर का प्रयोग करेंगे। इसके अलावा आपको ये भी ध्यान रखना है सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ हम वाज का प्रयोग करेंगे और प्लूरल सब्जेक्ट के साथ हम वर का प्रयोग करेंगे। फ्यूचर कंटिन्यूस में रहा होगा, रही होगी, रहे होंगे, रहा होगा, ये वाक्य के अंत में आएँगे और हेल्पिंग वर्ब यूज करेंगे will be और शैल बी। मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लगाएँगे, क्या लगाएँगे, मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी। आगे चलते हैं, समझ में आ गए होंगे दोनों। अब प्रेजेंट परफेक्ट का देख लेते हैं। वाक्य के अंत में या है, ये है, ये है, चुका है, चुकी है, चुके हैं, चुका हूँ और इसमें वर्क पूरी तरीके से खत्म हो चुका होगा, जिसमें हम हेल्पिंग वर्ब यूज करेंगे हैज और हैव और मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी। पास्ट परफेक्ट में वाक्य के अंत में चुका था, चुकी थे, चुके थे और इसमें भी वर्क पूरी तरीके से कंप्लीट हो चुका होगा, जिसमें हेल्पिंग वर्ब हम हैड का प्रयोग करेंगे और मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी। फ्यूचर परफेक्ट में वाक्य के अंत में चुका है होगा, चुकी होगी, चुके होंगे, चुका होगा, कुछ इस तरीके से शब्द आएँगे और जिसमें भी वर्क वर्क पूरी तरीके से खत्म होने की संभावना होगी। हेल्पिंग वर्ब है will have और शैल हैव का प्रयोग करेंगे, मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी। नेक्स्ट आगे चलते हैं। प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस वाक्य के अंत में रहा है, रही है, रहे हैं, रहा हूँ और इसमें टाइम आपका दिया होगा, गिवन टाइम लिखा हुआ है, जिसमें हेल्पिंग वर्ब हैज बीन और have been का प्रयोग करेंगे, जिसमें मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लगाएँगे और निश्चित समय के लिए सिंस लगाएँगे और अनिश्चित समय के लिए फॉर लगाएँगे। डेफिनेट का मतलब होता है निश्चित समय और इनडेफिनेट का मतलब होता है अनिश्चित समय। पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस में क्या करेंगे, वाक्य के अंत में रहा था, रही थी, रहे थे, इसमें भी आपका टाइम पूरी तरीके से दिया होगा, जिसमें हेल्पिंग वर्ब में हैड बीन का प्रयोग करेंगे, मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लगाएँगे, निश्चित समय के लिए सिंस लगाएँगे और अनिश्चित समय के लिए फॉर लगाएँगे। फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूस में वाक्य के अंत में रहा होगा, रही होगी, रहे होंगे, रहा होगा, कुछ इस तरीके से शब्द आएँगे, जिसमें हम हेल्पिंग वर्ब यूज करेंगे will have been और shall have been. Main verb की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लगाएँगे और निश्चित समय के लिए फ्रॉम यूज करेंगे और अनिश्चित समय के लिए फॉर यूज करेंगे। तो धन्यवाद मेरे प्यारे दोस्त, अगर मेरी वीडियो पढ़ाई हुआ आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें और अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। धन्यवाद।